गुद मॉनिंग स्टूडेंट्स, क्लास 11 चैमिकल बॉंडिंग एंड मोलिकूलर स्टॉक्चर्स लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने किया था लैविश डोट स्टॉक्चर्स यानि कि किसी एटम के स्राउंडिंग में हमने उसके आउटर शेल में जितने भी वेलेंस इलेक्टरोन थे उनको क्या किया था सेटल किया था और उस रिपर्जेंटेशन को हमने नाम दिया था लैविश डोट स्टॉक्चर्स सो उसी टोपिक को हम लोग प्रोसीड करेंगे देखिए लास्ट टाइम हम लोगोंने फॉर्मेशन करी थी सी एलटू के मोलेक्यूल की सी एलटू के जो दोनों एटम्स थे उन्होंने क्या शो किया था कि इनके आउटर शेल में हमारे पास क्या है दो चार छे दो चार 6 छे यानि कि साथ साथ हमारे पास एलेक्ट्रोन थे फिर वो जो उनका साथवा एलेक्ट्रोन था यानि कि साथवा एलेक्ट्रोन इस ने शेयर किया और इस ने तो एक एक दोनों ने क्या किया एलेक्ट्रोन को शेयर किया और एक एक शेयर करने का मतलब है कि हमारे पास जो टोटल of electrons है यहां पर जो sharing के अंदर आए है वो कितने है दो electron और दो electron से मिलके हमारे पास क्या बनता है एक single bond तो कहता CL2 के जो दोनों atoms थे उन्होंने क्या किया उन्होंने sharing of electrons किया और उन्होंने क्या बनाया CLO CL के बीच में जो bond है like इस हिसाब से तो ऐसे उनकी bond की जो formation है वो हुई जिसे हमने नाम दिया था कि लैविश्ट डोट स्टक्चर सी यानि कि जब इसके उपर यह जो आपको electrons अगर हम इने थोड़ा ओर डार करें तो यह जो हमने डोट बनाये थे अगर हमारे पास CL2 के इलावा कोई और मोलिक्यूल्स हो तो हम उनको कैसे शो करेंगे लैविश्ट डोट स्टक्चर के अकोर्डिक तो उसके लिए हमें क्या करना होगा लैविश्ट डोट स्टक्चर बनाना होगा बट कहता आप लोग अधर मोलिक्यूल्स के लिए अगर उसको बनाओगे तो आपको कुछ conditions को क्या करना पड़ेगा follow करना पड़ेगा तो उनमें से कौन कौन सी conditions है आईए देखते हैं First one Each bond formed by the sharing of an electron between atoms कहता जो each bond होगा वो कब बनेगा वो बनेगा sharing of electrons के बाद अगर दो atoms है ये दोनों atoms एक एक electron को आपश में क्या करते हैं share करते हैं तो कहता उस sharing की वज़े से क्या होगा उन दोनों के बीच में bond की जो formation है वो हो जाएगी क्या लिखा है Each bond formed by the sharing of an electron between atoms atoms के बीच में electrons की sharing होना कहता बहुत जरूरी है उसी के बाद हमारे पास bond की formation होगी Second जो point है हमारे पास Each atom contribute at least one electron to shared pair कहता हमारे पास जो भी atoms है उन atoms में से at least हर एक atom को एक electron तो share करना ही पड़ेगा अगर मान लो हमारे पास दो atom है एक atom ये एक ये इन दोनों को अगर bond की formation करनी है तो क्या करना होगा एक electron इसको share करना पड़ेगा एक electron इसको share करना पड़ेगा और तब हमारे पास जो दो electron होंगे वो sharing के अंदर आ जाएंगे और इन दोनों atoms के बीच में bond की formation हो जाएगी पहले point में उसने बताया था आटलिस्ट एक electron तो share करना ही पड़ेगा देन हमारे पास third point combining atoms attain outer shell noble gas configuration अब ये जो दो atoms थे जिनोंने एक एक electron आपश में share कर लिया था और bond की formation कर ली थी कहता है ये जो combining atoms है एक atom इस corner पे और second atom इस corner पे तो कहता है ये जो combining atoms है combining करने के बाद after sharing the electron कहता क्या हो जाता है इनकी जो configuration बनती है वो configuration होती है stable और जिससे आप कह सकते हो कि ये noble gas configuration को attain कर लेते है अब आप लोगों को पता होना चाहिए noble gas का noble gas हमारे पास periodic table में आते है बिलकुल last में like हमारे पास helium, argon, krypton, genome ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है noble gas और noble gas का हमें पता है कि उनका जो outer shell है वो कैशा होता है fulfilled होता है यानि कि उनके outer shell के अंदर जो electrons होंगे वो complete field होंगे जिसकी वज़े से उनकी जो stability है वो रहती है तो यहां पे भी उन्होंने वही कहा है कि ये जो atom जिनोंने आपश में एक-एक electron कहता share किया था share करने के बाद जब ये bond की formation कर लेते है एक combining state के अंदर आ जाते है तो कहता आपके पास इनकी जो configuration बनेगी outer shell की वो configuration stable होगी जिसे हम कह सकते हैं कि ये noble gas configuration को attain कर लेते हैं आईए अब example देखते हैं example से ये तिनों point हम लें clear होंगे सबसे पहले हमारे पास जो example है वो है H2O and CCL4 यानि की water और carbon tetracloride H2O water CCL4 C का मतलब carbon CL chloride कितने हैं हमारे पास 4 तो क्या नाम होगा इसका carbon tetracloride सबसे पहले हम case देखते हैं water का यानि की H2O H2O में हमारे पास दो type के atoms है एक atom हमारे पास है oxygen और दूसरा जो हमारे पास atom है यानि की दूसरी जो type है वो है हमारे पास hydrogen अब हमने क्या कहा कि bond बनाने के लिए जो atoms है उनको कहता at least एक electron share करना ही पड़ेगा तो hydrogen के पास हमें पता है कितने electron होते है hydrogen के पास हम एक electron इसको dark कर देते हैं इस वाले hydrogen पे भी कितने electron होंगे एक तो इसे भी हम क्या गर देते हैं dark कर देते हैं अब हमारे पास जो इनका central हमारे पास क्या है atom है कौन है oxygen oxygen के कितने electron हैं यहां पर हमारे पास अगर देखें दो उपर दो नीचे चार एक left में और एक right में तो कितने होगे 6 लेकिन 6 electron इसके हो गए और एक एक electron दोनों hydrogen का हो गया फिर कहता है अगर bond बनाना है अब हमें इनके बीच में तो क्या करना होगा कि जो atoms है दो atoms है इन दोनों को एक एक electron आपस में share करना होगा तब ही हमारे पस bond की formation हो पाएगी तो हम क्या करते हैं एक electron जो hydrogen का है वो और इधर से हमारे पस जो इसका left का या जो right का एक electron है oxygen का वो दोनों को आपस में क्या कर देते हैं मिला देते हैं ये दोनों हमने क्या कर दिये dark ऐसे ही हम लोग left side में भी करेंगे तो इसको भी हमने क्या कर दिया dark और इसको हमने क्या कर दिया एक blue color के round में fix कर दिया like हमने ये जो blue color का round है इसके अंदर हमारे पास hydrogen है और उस round में round structures में हमारे पास क्या है दो electron present है सेल इसी तरह लेफ्ट साइड में हमारे पास जो hydrogen है उसके पास एक electron खुद का था और उसने एक electron किसे ले लिया oxygen के atom से उसके पास भी अब दो ये जो dot आपको दिख रहे है dark ये हमारे पास क्या है दो electron इसको भी हम एक round structures में क्या कर देंगे बंद कर देंगे और अब इस blue color के जो hydrogen का round है वहाँ पे आपको दो दिख रहे है electron तो यानि कि left और right side में अब हमारे पास जो ये दोनों round structures है इनके अंदर दो-दो electron आ गई है और दो-दो electron कहां से आई है एक electron hydrogen से और second electron oxygen से तो यानि कि यहाँ पे क्या होगी electrons की sharing और अगर कहता electrons की sharing हो गई तो it means हम क्या कह सकते हैं कि hydrogen और oxygen के अंदर bond की formation हो गई या आप लोग ये बोल सकते हो कि oxygen और hydrogen अब combining atoms हो गई तो यानि कि अब O और H के बीच में bond बन गया इधर भी O और H के बीच में bond बन गया अब ये जो O है O oxygen atom ये इन दोनों में क्या है common है तो अब हमारे पास यहां पर electron बच जाते है oxygen पर दो electron इसमें उपर की तरफ और दो electron इसमें नीचे की तरफ ये जो दो electron उपर दो electron नीचे यानि कि total number of four electrons है ये four electrons यहां पर present रहेंगे as a lone pair lone pair हमारे पास क्या होते है यानि कि वो electron जो bonding में involved नहीं हो रहे उन्हें हम कहा देते हैं lone pair so oxygen के यहां पर दो electron यूज हुए है दोनों hydrogen atom के साथ bond बनाने में और हमारे पास एक एक electron यानि कि total number of दो electron ही यूज हुए है दो hydrogens के bond बनाने के लिए so finally हमारे पास क्या हो जाता है ये blue color का round इसमें hydrogen और इसके पास दो electron उसके बाद left side में hydrogen red color में और उसका जो round है वो blue color में और इसके पास भी दो hydrogen बीच में हमारे पास आता है oxygen अब ये oxygen क्या करेगा चार electron तो इसके पास उपर और नीचे पड़े हुए है यानि कि दो उपर और दो नीचे अब जो electrons इसने share किये थे hydrogen के साथ वो electrons भी ये क्या करेगा खुद के एक round के अंदर रखेगा क्योंकि हमने इस topic से पहले पढ़ा का octet rule octet rule क्या बोलता था कि valence shell के अंदर कहता 8 electron हमारे पास है तो it means उस compound की उस atom की जो stability है वो सही है और उसकी जो electronic configuration है वो भी stable है जब यह 8 electron के valence shell में ले लेता है after sharing कहता है चार इसके पास पड़े हुए थे उपर और नीचे दो electron इसने share कर लिए थे एक एक hydrogen के साथ so total number of electrons इसके पास 2, 2, 4, 2, 6 और 2, 8 यानि कि इसका octet complete और अगर हम इसका round देखे है hydrogen का तो इसके भी 2 electron complete इधर वाले hydrogen के भी 2 electron complete जिसकी विज़े से हमने यहां पे क्या लिखा है कि 2 electron किसके होंगे यह hydrogen इधर 8 electron किसके होंगे यह इस बीच वाले structures के round structures के और इधर भी 2 electron यान हमारे पास क्या बन जाता है H2O का molecule ठीक है और ऐसे इनकी जो atoms है जो electrons है वो आपश में share होके bond की formation कर लेते हैं कुछ नहीं किया हमने 1 oxygen, 1 hydrogen, 1 hydrogen, 1 hydrogen इदर 2 hydrogen के पास 1 electron थे इन्होंने वो electron sharing के अदर डाल दिए अब जो oxygen था इसके पास 2 electron उपर है, 2 electron नीचे है, 1 electron इदर प्रेजंट है, 1 electron इदर प्रेजंट है ठीक है अब हम सैकंड केस देखते हैं जो हमारे पास किसका है कैल्षिम टेट्राकल्राइड यानि कि C.C.L. 4 अब C.C.L. 4 के अंदर हमारे पास क्या चाह है एक तो है कारबन और 4 हमारे पास है क्लोरीन सो कार्बन जो होगा उसे हम कहां पे लिखेंगे सेंटर में और जो क्लोरीन होंगे वो हम इसके चारों तरफ तो एक कार्बन एक क्लोरीन दूसरा क्लोरीन तीसरा क्लोरीन और चोथा क्लोरीन अब हमें बात करनी है इनके valence electrons की अब electrons की बात करनी है तो chlorine का हमारे पास atomic नमबर कितना है 17 तो उसके last shell में electrons देखी कितने होगे 17 की electronic configuration अगर करें तो 1H2, 2H2, 2P6, 3H2, 3P5 तो यानिक इसके पास कितने हैं हमारे पास 5 electron chlorine के outer shell के अंदर present है तो यानिकि 2, 2, 4 और 2, 6 और 1, 7 total number of किसके देखेंगे हम 3 की यानिकि 3 शाली के तो क्या होगा S और P के अंदर 5 और 2, 7 electron कितने है 7 electron हमारे पास present है तो 7 को कैसे लिख सकते हैं 2 हम इदर उपर की तरफ 2 left side में 2 right side में 2, 2, 4 और 2, 6 एक electron बच गया उसे हम लिखे देते हैं यहाँ पर same as it is चारो जो chlorine है वो ऐसे ही involve करेंगे अपने outer shell के wellish electron को यहाँ पर इसके लिए formations of bonding के लिए तो ऐसे ही साथ electron इस chlorine के पास है दो उपर दो इसके इस side में दो नीचे की side और एक यहाँ ठीक है ऐसे ही नीचे की तरफ 2, 4, 6 और एक यहाँ पर ऐसे ही यहाँ पर 2, 4, 6 और एक यहाँ पर यह तो हमारे पास होगी chlorine के जो outer shell में electron थे उनकी बात अब बात करते हैं carbon के पास हमारे पास है चार electron अब यह चार electron कैसे arrange होगे एक electron उपर एक left में एक right में और दूसरा नीचे की तरफ तो हम जो यह 4 electron है इनको भी क्या कर देते हैं यहाँ पर dark बना देते हैं आपको ताकि अच्छे से दिख जाए तो यह भी हमने dark कर दिया अब carbon के पास कितने होगे 2, 2, 4, 2, 6 और 2, 8 यानि कि octet rule के according यह condition जो है इसके लिए satisfied है तो इसको हम एक round structures के अंदर क्य कर देते हैं close कर देते हैं अब बात करते हैं हमें chlorine के atom chlorine के पास 7 electron इसके खुद के थे और 8 electron कहां से आए का जो electron carbon ने share किया है तो carbon एक electron share किया है और 7 electron इसका था तो इसको भी हम क्या कर देते हैं blue करके structures में बंद कर देते हैं तो अब chlorine के पास भी कितने होगे 8 electron इस वाले chlorine के पास भी आठ्ट इस क्लोरिन के पास भी आठ्ट और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ccl4 के अंदर भी जब एटम्स आपश में इलक्ट्रोंज का शेरिंग करेंगे उस शेरिंग के बाद हमारे पास कैमिकल बॉंडिंग होगी और उनके बीच में जो बॉंड की फॉर्मेशन है व लैविश डोट स्ट्रक्चर्स के अंदर किस तरह से कैमिकल बॉंडिंग में हेल्प होती है ये दोनों लैविश डोट स्ट्रक्चर्स को सो कर रहे थे फिर हमने इनी कंपाउंट्स में इनी मोलिक्यूल्स में हमने क्या शो किया इनकी कैमिकल बॉंडिंग की वैलेंश इलेक झाल झाल